हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo T two Android mobile phone में आप जो है split screen सेटिंग को अपना इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये split screen सेटिंग जो है ना इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलेगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इसके अगले पेज में आपको ना ये नीचे की साइड ये सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट करना है, इस स्मार्ट स्प्लिट का, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इसके अगले पेज में आपको ये एंटर split screen, इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अब इस पेज में आपको ना नीचे की साइड ये जो बटन दिखाई दे रहा है ना, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। ये जो लिखा हुआ है ना slide up with three finger to split screen, इस ऑप्शन के ठीक सामने वाले बटन को आपको ऑन करना है इस तरीके से, तो ये सेटिंग आपकी ऑन हो जाएगी, ठीक है। अब ये सेटिंग ऑन होने के बाद ये सेटिंग काम कैसे करती है ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए आपको ना पहले जो है किसी भी एक ऐप को आपको ओपन करना है, ठीक है। ये सेटिंग के एप्लीकेशन में काम नहीं करेगी ये सेटिंग, बाकी सभी एप्लीकेशन में आपकी ये सेटिंग काम करेगी, ठीक है। आपको जो है ना किसी भी एक एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। जैसे मैं इसे कैलकुलेटर को ओपन कर लेता हूँ एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। आपको फेसबुक, यूट्यूब कोई सा भी ऐप ओपन कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर नीचे से ऊपर की साइड में तीन उंगलियों को एक साथ रखना है, तीन उंगलियों का यूज़ करना है, नीचे से ऊपर की साइड में स्लाइड करना है इस तरीके से। तो देखिए आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन स्प्लिट हो जाती है, यानी कि दो भागों में बराबर बढ़ जाती है। ऊपर की साइड में आप जो है ना ये कैलकुलेटर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और नीचे की साइड में आप दूसरा कोई ऐप जो है ना, दूसरा कोई ऐप ओपन करके आप उसे भी यूज़ कर पाएंगे। एक ही टाइम में आप एक ही स्क्रीन पे दो दो ऐप को एक साथ यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना सेटिंग ऐसे काम करती है। और दोस्तों यहाँ पर जो है आप split screen सेटिंग को आप दूसरे तरीके से भी ऑन कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले तो आपको किसी भी एक ऐप को आपको ओपन करना है, इसके बाद आपको ये स्टेटस बार ओपन करना है। स्टेटस बार में भी आपका ये ऑप्शन होता है आपका split screen का, ये आप देख सकते हैं split screen का ये आइकन है, इसे आपको दबाना है। तो क्या होगा, आपका ऐप जो है ना ये स्प्लिट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सेटिंग इस तरीके से आप दो तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में, ठीक है।